ऐसा अज्यूम कीजिए कि कोई पर्सन आपकी मर्ज़ी के बगैर आपके mobile phone को ओपन कर ले और आपका सारा डाटा रीड कर ले, जिसमें आपकी वीडियोस, आपके पिक्चर्स, आपके व्हाट्सएप मैसेजेस, आपके इंपॉर्टेंट ईमेल्स वगैरह मौजूद हों। आप कहेंगे अरे ये तो बहुत ख़राब है, मैं तो ऐसा कभी नहीं चाहूँगा, रादर ये तो मेरे प्राइवेसी का वॉलेशन है। आज के वीडियो का यही टॉपिक है। मैं हूं Rakesh Kapoor और बात करते हैं इस विषय पर। अक्सर देखा गया है कि investigating agencies जब कभी भी कोई क्राइम कमिट होता है तो किसी इंडिविजुअल का कोई भी mobile phone या laptop को सीज कर लेती है, इस इंटेंशन के साथ कि इससे हमें कोई ना कोई अच्छी लीड मिलेगी जिससे कि हम क्राइम को जल्दी से सॉल्व कर लेंगे। लेकिन कभी-कभार ऐसा भी होता है कि जिस डिवाइस को सीज किया गया है उसका क्राइम के साथ कोई सीधे-सीधे तौर पर कोई नेक्सस नहीं होता, कोई कनेक्शन नहीं होता। तो जब वो सारा डाटा investigating agencies explore करेंगी, उनको ओपन करेंगी, पढ़ेंगी, देखेंगी, तो कहीं ना कहीं उनकी पर्सनल डाटा को भी एक्सप्लोर कर लेंगे। तो क्या उस इंडिविजुअल का जो प्राइवेसी है वो वॉलेट नहीं होगा? ऑफ कोर्स वॉलेट हो जाएगा। तो फिर इसको रोकने के लिए हमारे पास क्या मॉड है? अभी इस समय तो कोई खास मॉड नहीं है, क्योंकि इस रिलेशन में एक petition already honourable supreme court के सामने फाइल किया गया है और ये कहा गया कि जहाँ तक पर्सनल electronic gadgets हैं उनकी seizure, उनकी opening और उनके examination के रिलेशन में ऑनरेबल supreme court कोई गाइडलाइंस जारी करे, ताकि जो भी investigative agencies हैं जो इन gadgets को सीज कर रही हैं उनके लिए कुछ गाइडलाइंस होना चाहिए जिनको वो फॉलो कर सकें। इस कॉन्टेक्स्ट में एक पिटीशन जो ऑनरेबल supreme court में फाइल किया गया उसके बेसिस पर ऑनरेबल supreme court ने यूनियन ऑफ India को एक नोटिस जारी किया और उन्होंने कहा कि आप इसमें अपना रिप्लाई फाइल कीजिए। जो रिप्लाई गवर्नमेंट ने फाइल किया ऑनरेबल supreme court उससे बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं थी। उन्होंने कहा कि आप इंटरनेशनल प्रैक्टिस को ध्यान में रख के ही अपना रिप्लाई फाइल करें। अब इस रिलेशन में जो इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस हैं वो हमारे India में यूजुअली फॉलो नहीं की जा रही। आपको यहाँ बताते चलें कि अमेरिकन कोर्ट यानी कि अमेरिका की कैलिफोर्निया कोर्ट ने एक important judgement Riley versus California के नाम से प्रोनाउंस किया है, जो कि अमेरिका में जो भी electronic gadgets seize होते हैं, एग्जामिन किए जाते हैं और ओपन किए जाते हैं, उनके लिए सर्टेन गाइडलाइंस के बारे में बात करता है। लेकिन रिले वर्सेस कैलिफोर्निया हमारे इंडियन कॉन्टेक्स्ट में अप्लाई नहीं होता क्योंकि ये एक फॉरेन जजमेंट है। पेटिशनर्स ने ऑनरेबल supreme court के सामने जो एप्लीकेशन लगाई है, जो रिट पिटीशन फाइल किया गया है, उन्होंने वहाँ पर कुछ सजेशंस दिए हैं और उस सजेशन में कहा है कि सर हमारे इन सजेशंस को भी कंसिडर कर लिया जाए जिस समय पर honourable supreme court certain guidelines को पारित करेगा। अब ये क्या सजेशंस उन्होंने दिए हैं, इनको जरा हम देख लेते हैं।
सजेशंस में उन्होंने कहा कि जब कभी भी कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, mobile phone या डिजिटल devices को सीज किया जाए तो वहाँ पर जुडिशियल मजिस्ट्रेट की एक प्रायर परमिशन ले ली जाए। अगर कोई अर्जेंट केस है और जुडिशियल मजिस्ट्रेट का परमिशन लेना पॉसिबल नहीं हो तो उस सिचुएशन में आपको एक रीज़न मेंशन करना पड़ेगा कि आपने जुडिशियल मजिस्ट्रेट का परमिशन क्यों नहीं लिया और इसका नोटिस आपको उस पर्सन को देना होगा जिसकी डिवाइस आपने सीज किया है। आगे उन्होंने कहा कि अगर आप कोई भी मटेरियल को सीज कर रहे हैं या आप उसे एग्जामिन करना चाहते हैं या आप उसे ओपन करना चाहते हैं तो आपको ये बताना पड़ेगा कि उसका क्राइम के साथ क्या लेना देना है और उसका क्राइम के साथ क्या लिंकेज है। हो सकता है जो डिवाइस आप सीज करना चाहते हो उसका क्राइम के साथ कुछ खास लेना देना ना हो, तो इस सिचुएशन में आप उस डिवाइस को सीज नहीं कर सकते। आगे उन्होंने ये भी सजेशन दिया कि जहाँ तक संभव हो सके जब हार्ड ड्राइव को सीज किया जाता है उसकी ओरिजिनल को न सीज करके बल्कि उसकी कॉपी को सीज किया जाए। लेकिन अगर कोई मजबूरी होती है और आपको हार्ड ड्राइव ओरिजिनल में सीज करनी पड़ती है तो वहाँ पर उसकी एक कॉपी उस पर्सन के रिप्रेजेंटेटिव को दे दिया जाए जिसकी डिवाइस आपने सीज किया है। आगे उन्होंने ये भी कहा कि जब कभी भी आप ऐसे किसी डिस्क को एग्जामिन करेंगे तो वहाँ पर उस पर्सन के रिप्रेजेंटेटिव के सामने ही उसको ओपन करेंगे और उसके सामने ही आप उसे एग्जामिन करेंगे और उस समय पर एक न्यूट्रल computer प्रोफेशनल भी वहाँ पर मौजूद होना चाहिए जो कि उस पूरी कार्रवाई को देखता रहे। आगे उन्होंने ये भी कहा कि अगर कोई भी ऐसा मटेरियल जो कि रेलेवेंट नहीं है, जैसे कोई ईमेल हो सकता है, कोई मैसेजेस हो सकते हैं, जिसका क्राइम के साथ कोई खास लेना देना नहीं है, उसको investigator की कॉपी में से रिमूव कर दिया जाए in the presence of the representative of the accused person. यहाँ आपको बताते चलें कि ऑनरेबल supreme court ने इस कॉन्टेक्स्ट में जो नेक्स्ट डेट है वो 26 ऑफ सितंबर फिक्स किया है। देखते हैं कि आने वाले समय में ऑनरेबल supreme court इस कॉन्टेक्स्ट में क्या गाइडलाइंस जारी करती है। जब कभी भी गाइडलाइंस जारी होंगी तब मैं आने वाले सेशन में इसको डिस्कस ज़रूर करूंगा। मैं यूजुअली जो बर्निंग इश्यूज़ हैं उन पर मैं वीडियो सेशंस बनाता रहता हूं। इस कॉन्टेक्स्ट में आप मेरे यूट्यूब चैनल जो कि Rakesh Kapoor के नाम से है उसे विजिट कर सकते हैं, आप उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो लोग जुडिशरी के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये सेशंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, वो इनको समय समय पर देखते रहें, क्योंकि हो सकता है कि नेक्स्ट एग्जामिनेशन में इस टॉपिक से कोई ना कोई प्रश्न, कोई ना कोई क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आपको मिल जाए। इसके लिए मेरी वेबसाइट है जुडिशियल कंपटीशन टाइम्स, आप उसे विजिट कर सकते हैं। बहुत सारे फीचर्स इसमें, ऑनलाइन मॉक टेस्ट हैं, ऑनलाइन कोचिंग क्लासरूम्स हैं, मॉडल पेपर्स हैं, प्रीवियस पेपर्स हैं, वीडियो सेशंस हैं, वो सब इसमें आप अवेल कर सकते हैं। इस पर विजिट करने के लिए जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन लिंक में मेंशन कर दिया है। Thank you so much for watching my videos. जय हिंद, जय भारत।